जय मसीह की मसीह परिवार, वचन जीवन कार्यक्रम में आप सभी को हम स्वागत करते हैं। एक बार फिर हमारे साथ में शामिल होने के लिए हम आपको धन्यवाद देना चाहते हैं। और ये याद रखना, वचन ही जीवन है और जीवन ही वचन है,
क्योंकि बिना वचन के हम परमेश्वर को प्रसन्न नहीं कर सकते।
ये हमारे जीवन के लिए बहुत जरूरी चीज है परमेश्वर का वचन, क्योंकि परमेश्वर का वचन उस कंपास की तरह रहता है जो हमें डायरेक्शन को देता है, या हमें उस जिस जहां पर हमें जाना है। अगर हम किसी नए शहर में जाते हैं या बहुत से लोग सुबह शहर में भी रहते हैं, बहुत नया नया रास्ता हो गया जो हम नहीं जानते हैं, लेकिन अभी जो हो गया जो गूगल मैप है जिसे कहते हैं ना, तो जो गूगल मैप रहता है हम उस जगह स्थान का आ, नाम लिख देते हैं और वो गूगल मैप हमें डायरेक्शन को देता है कि किस रास्ते को लेना है और आगे जाकर कहाँ से हमें राइट टर्न या लेफ्ट टर्न करना है, वो हमें डायरेक्शन को देता है, ताकि जो हमारा जो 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 अंतिम परिणाम है या जहां पर हमें पहुंचना है वहां हम पहुंच सकते हैं। तो प्यारे लोग, मैं ये कहना चाहूंगा, ये जो परमेश्वर का जो वचन है हमारे और आपके लिए, वो अंतिम परिणाम या जिस परिणाम के जो हमारा गोल रहता है जीवन में, जो जो हम चाहते हैं उसके जो उस वहां तक पहुंचने के लिए ये हमारा डायरेक्शन है। सही है?
सही बात है।
तो परमेश्वर का जो वचन है वो हमारे जीवन के लिए बहुत जरूरी है। पिछले सप्ताह हमने जब प्रोवर्ब्स की किताब पढ़ रहे थे, वहां पर कहता है कि परमेश्वर का वचन जो है हमें ध्यान देकर, कान लगाकर, अपने आंखों से उसे उलझने या अपने आंखों से दूर नहीं होने देना है, क्योंकि वो हमारे जीवन जीने के लिए वो कारण रहता है, या हमारे जीवन के विषय में जो अनंत जीवन हम प्राप्त किया है वो, वो हम प्राप्त कर सकते हैं। प्यारे लोग, ये याद रखना, अगर हम अनंत जीवन को प्राप्त किया प्रभु यीशु मसीह के नाम के द्वारा, उतना सिर्फ जरूरी नहीं रहता है कि हमें जानना, लेकिन उससे आगे भी है कि ये अनंत जीवन में क्या है। धर्मशास्त्र कहता है एक स्थान पर परमेश्वर हम लोगों से ये बतलाता है कि मेरे प्रजा के लोग ज्ञान ना रहने के कारण से नाश होते हैं। आज हम अनंत जीवन को प्राप्त कर सकते हैं, ये जो जो जीवन, जो धार्मिकता का जीवन हम प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन इन धार्मिकता के जीवन में और कौन चीज हमें मिला है, कितने आशीष हमें मिला है, उसे हम नहीं जानेंगे जब तक हम परमेश्वर का वचन उठाकर पढ़ेंगे नहीं, जब तक हम उसे अपने आंखों के सामने लेकर नहीं आएंगे, जब तक हम उससे अपना कानों से सुनेंगे नहीं। प्यारे लोग, इसीलिए परमेश्वर का जो वचन है वो हमारे और आपके लिए बहुत जरूरी है। इसीलिए शायद आप कहते होंगे कि हाँ, हम दोनों या पादरी साहब है आगे रहता है और कहते हैं सब समय कि वचन ही जीवन है, जीवन ही वचन है। यह सत्य है क्यों, क्योंकि बिना वचन के परमेश्वर को भी प्रसन्न नहीं कर सकते, बिना वचन के हम चंगाई को नहीं प्राप्त कर सकते, बिना वचन के हम उद्धार को नहीं प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि धर्मशास्त्री कहता है जब हम प्रचार या जो लोग प्रचार करते हैं परमेश्वर के विषय में बतला, बतलाते हैं, जो जो ये, ये सुसमाचार जो बतलाते हैं, जब तक हम सुसमाचार परमेश्वर के विषय में जानेंगे नहीं पादरी साहब, तब तक हम परमेश्वर को अपना नहीं पाएंगे। अगर हम अपने जीवन को भी देखते हैं या आप अपने जीवन के बतला सकते हैं, जब तक आप यीशु मसीह के बारे में सुना नहीं तो आप यीशु मसीह को अपनाया ही नहीं।
सही है पादरी जी, इस, इस संसार में जैसे हम परमेश्वर ने हमें भेजा है, एक जन्म दिया है, तो इस संसार में जीने के लिए हमें सबसे बड़ी चीज़ की ज़रूरत है, वो है हमारे शरीरों की चंगाई, शरीर में चंगाई।
हम्म। जी हाँ।
भले ही इस संसार में हमारे पास कितने भी दौलत हो, इस संसार की सबसे बढ़िया से बढ़िया चीज़ हो, कुछ भी हो, अगर हम हमारे शरीर में चंगाई नहीं है तो हमारे जीने का कोई शायद मकसद ही नहीं है। और जब हम चंगाई चाहते हैं और जानते हैं कि परमेश्वर हमें चंगा करता है और उस वचन के द्वारा हमें चंगाई मिलती है, तो हमें ज़रूरी है कि हम उस वचन को अपने आँखों से दूर ना होने दें और ना अपने होठों से कभी ओझल होने दें, क्योंकि पवित्र शास्त्र खुले आम कहता है, उसमें कोई दबावट ही नहीं हो तो खुल कर कहता है, कोई भी इसे पढ़ सकता है कि यीशु मसीह आया हमें चंगा करने के लिए।
जी हाँ। जी। जी हाँ। जी। हम्म।
उसके देह पर कितने कितने दुख पड़े, कितने कोड़े पड़े, उसके कितने लहू बहे, लेकिन उसने कुछ सब कुछ हमारे लिए ही तो सहा कि जब हम इस जीवन में हैं तो उसके नाम से एक खुशहाली की ज़िंदगी जिएं।
जी हाँ।
क्यों हम बीमारी में जिएं, क्यों हम सिर्फ खाट पर पड़े रहें?
हम्म।
अपने तो हम बीमार हैं लेकिन दूसरों को भी हम ओझल में रखते हैं। तो यीशु ने कहा कि जब मैं आया तुम्हें जीवन देने के लिए और बहुतायत से देने के लिए, तो हमें ये जरूरी है कि हम उसके वचन में हमेशा और सदा बने रहें।
ये स, अ, सही बात आपने कहा पादरी साहब कि परमेश्वर के वचन में जब हम बना रहेगा तो हम चंगाई में भी बना रहेगा। पिछले सप्ताह हमने देखा था कि जो जो बीमारी का जो शब्द का जो अर्थ था या जो चित्र जो परमेश्वर के परमेश्वर ने अपने वचन के द्वारा दिखलाया कि जब हम परमेश्वर के वचन से जब हम फेंस हो जाते हैं या जो दीवार अगर आ जाते हैं परमेश्वर के वचन में और मुझ में, तो परमेश्वर का जो अनुग्रह रहता है वो जो चंगाई वो हमसे दूर हो जाता है। क्यों? क्योंकि हम, ये एक दवा की तरह है हमारे लिए, दूर होते हैं।
क्योंकि हम वचन से दूर हो जाते
यानी कि अगर हम, अगर नेचुरली देखें, अगर डॉक्टर आपको दवा देता है कि इसे तीन टाइम आप खाना, राइट, एवरी एट आवर्स में आप खाना, लेकिन आप लाकर उस दवा का जो प्लास्टिक या बोतल रहता है उसे वहीं रख देते हो और सिर्फ देखते हो देखते हो, लेकिन उसे लेते नहीं हो, तो आप चंगाई नहीं प्राप्त कर पाएंगे। यह धर्मशास्त्र मैं कह सकता हूं कि आप अपने घर पर या जितने भी लोग हैं, अगर एक आप अपने कमरे में रखिए जहां आपका बेडरूम रहता है, और सिटिंग रूम में अगर दो टेबल है, दो टेबल के ऊपर अलग-अलग बाइबल रख दीजिए। अगर आप बाहर बैठा है वहां पर भी आप एक धर्मशास्त्र रख दीजिए। वो धर्मशास्त्र रखने से आपको चंगाई नहीं प्राप्त होता है। हमने देखा पिछले सप्ताह कि जब आप ध्यान से सुनते हो, ध्यान देकर कान लगाकर सुनते हो और अपने आंखों के सामने यानी कि पढ़ते हो, देखते हो कि क्या लिखा है, तब वो आपके जीवन में कार्य को करेगा।
क्योंकि वचन में लिखा है कि हर एक शब्द परमेश्वर का एक, हर एक शब्द है जो एक वो दवा की तरह है।
दवा की तरह है। वचन कहता है, मैं नहीं कहता हूं, पादरी साहब भी देगा, वचन कहता है। तो अगर वो दवा की तरह है तो हमें दवा की तरह लेना है। सिर्फ चंगाई के लिए नहीं, मैं ये कहूंगा वो आपके जीवन में जो भी समस्या है उसके हर एक आ, हल के लिए परमेश्वर के वचन में जवाब है। मतलब वो हमें आंसर दे सकता है कि क्या हमें करना है अपने जीवन में। सही पादरी साहब?
क्योंकि जब हम इस वचन को जानते हैं कि किस जगह हमें इस किस वचन में जाना है, तो हम रास्ते पर चलते हुए भी उस वचन को बोल सकते हैं और उसे ग्रहण कर सकते हैं, अपने मन में ला सकते हैं और कह सकते हैं कि यीशु आपने ये कहा है तो हमें इसकी ज़रूरत है।
बोल सकते, ध्यान दे सकते हैं। जी हाँ। जी, बहुत सरल से हम ये कह सकते हैं कि अगर आप सुबह उठता है या जो भी वचन आपको परमेश्वर दिखलाता है, आप पढ़ते हो एक बार, दो बार, और फिर आप कहते हो कि मैं तो अब तो ड्राइविंग कर रहे जा रहा हूं, कैसे पढ़ूंगा? आप उसी वचन को याद कर सकते हो। सी, एक चीज है जो हम लोग मेमोराइज कर सकते हैं, वो अलग बात है, लेकिन जब आप उसे ध्यान दोगे तो उसके विषय में आप सोचोगे कि ओ, यीशु के मार खाने से हमें चंगाई प्राप्त हुआ, यीशु के मार खाने से हमें चंगाई प्राप्त हुआ, यीशु ने अपने शरीर में हमारे पापों को लिए हुए क्रूस पर बलिदान हो गया, और उस, उस और जब वो बलिदान हुआ, मैं पाप के लिए मरा और मैं धार्मिकता के लिए जीता हूं। सी, इन बातों को हमें याद करना है और उसके विषय में सोचना, विचार करते रहना है। तो क्या होता है, आप परमेश्वर के वचन से अलग नहीं होते हो। आप परमेश्वर, आप ड्राइविंग भी करते हो, लेकिन परमेश्वर का जो वचन है वो आप अपने मन में विचार करते हो। तो क्या होता है, उस वचन को जब आप विचार करते रहोगे वो आपके हृदय में जाएगा और वो वचन आपके लिए जीवन हो जाएगा। जब च-, बीमारी हमें छूने की कोशिश करेगा तो वो वचन जो जीवित वचन है वो अपने कार्य को करेगा बीमारी से दूर रखने के लिए, आपसे दूर करने के लिए। इसीलिए बहुत जरूरी है कि परमेश्वर का जो वचन है वो हमें सुनना, वो उसे हमें देखना और अपने हृदय में रखना।
पादरी साहब। और जैसे हमने पिछले सप्ताह देखा था कि परमेश्वर के वचन या चंगाई चंगाई में रुकावट हम लोग देख रहे थे। और पहला हम लोग देखा था कि अविश्वास के कारण से, दूसरा हमने देखा कि जो हम वचन जब सीखते नहीं है तो हम बीमार हो जाते हैं या बीमार चंगाई हमसे दूर हो जाता है जब हम सीखते नहीं हैं। फिर हम देखते हैं, आज हम देखेंगे कि अपना चंगाई को खो देना। तो आप क्या सकते क्या आप सकते क्या मैं अपने चंगाई को खो सकता हूं? जी हाँ, आप अपने चंगाई को खो सकते हो। और यह भी याद रखना, जिस बीमारी से आप चंगाई प्राप्त किया है और जब आप चंगाई को खोते हो उसी तरह का बीमारी आता है, लेकिन वही बीमारी नहीं रहता है। क्योंकि एक बार जब शैतान आपके आत्मा निकल कर चला जाता है, दूसरा आत्मा आकर आपको आ, सता सकता है, उसी तरह वही वही बीमारी बढ़ आ सकता है। लेकिन आप कैसे, आ, पहला तो हम लोग ये देखेंगे कि यीशु मसीह ने हर एक बीमारियों को चंगा किया है। और हम देखते हैं मैथ्यू के किताब में 4:23 से लेकर 24 तक।
यीशु सारे गलील में फिरता हुआ उनके आराधनालयों में उपदेश करता रहा और राज्य का सुसमाचार प्रचार करता रहा और लोगों की हर प्रकार की बीमारी और दुर्बलताओं को दूर करता रहा और सारे सीरिया, सीरिया देश में उसका यश फैल गया और लोग सब बीमारों को जो नाना प्रकार की बीमारियों और दुखों में जकड़े हुए थे और जिनमें दुष्ट आत्माएं थी और मिर्गी वालों और लकवे के रोगियों को उसके पास लाए और उसने उन्हें चंगा किया।
यानी कि यहां हम देखते हैं पादरी साहब कि जितने भी लोग आए उसमें से कोई ऐसा नहीं गया जो चंगाई को नहीं प्राप्त किया, यानी कि सबने चंगाई को प्राप्त किया। मैं ये फिर से कहना चाहता हूं ताकि आप सुन ले ध्यान देकर कि यीशु मसीह के नाम में वो सामर्थ्य है आपको चंगाई देने के लिए। चाहे बीमारी का कोई भी बड़ा नाम हो, चाहे छोटा नाम हो, चाहे बड़ा नाम हो, चाहे बहुत बड़ा नाम हो, चाहे ऐसा नाम हो जो आपको मृत्यु तक भी लेकर जाता है, यीशु के नाम से मुर्दे भी जी उठते हैं। तो उसके नाम में वो सामर्थ्य है। और जब आप यीशु के नाम पर किसी, मैंने जो कहा था कि किसी व्यक्ति से जो अभिषेक व्यक्ति किया गया व्यक्ति अगर प्रार्थना करते हो तो उसको प्रार्थना करने, करने से तो आप चंगे हो जाते हो। ये सिर्फ मैं कहता नहीं हूं, लेकिन वचन से हम देखा कि यीशु ने सबको चंगा किया। और धर्मशास्त्र ये भी कहता है कि यीशु मसीह कल, आज और युगानुयुग तक एक सा है। तो यीशु जब उस समय धरती पर था चंगाई को किया, यीशु आज अभिषेक किए हुए व्यक्ति को या, या जो यीशु मसीह को अपना लिया है <clears throat> उसके जीवन में यीशु मसीह है। यानी कि मैं अगर आज प्रार्थना करता हूं यीशु मसीह के नाम से तो मैं ये कह सकता हूं यीशु मसीह यहाँ पर है चंगाई देने के लिए, या जिसके पास आप जाते हो प्रार्थना करने के, तो आप क्या प्राप्त कर, चंगाई प्राप्त करते हो। लेकिन जब आप तुरंत या शायद चंगाई को तुरंत आप नहीं देखते हो शारीरिक रूप में, ठीक सुनना, लेकिन या जान ले कि बीमारी जड़ से मर चुका है। जब आप प्रार्थना करते हो उस जो बीमारी का जो जड़ है, जो जिसका जो रूट था, वो वहाँ से मर चुका है या जुड़ा चुका है। इसलिए बहुत समय ऐसे रहता है कि जो लोगों को अगर हम मारते हैं, सी बहुत समय मारते हैं, पीड़ा चला जाता है, लेकिन उसका जो मार्क रहता है ना, लाल से मार्क हो जाता है, छड़ी का मार्क रहता है, वो रहता है। उसके मतलब ये नहीं कि पीड़ा वहाँ पर है। इसी प्रकार से अगर श-, जो बीमारी का जो अगर जड़ से चला जाना, शायद वो पीड़ा या दिखता नहीं या गांव है वो जु-, जुराया नहीं है, लेकिन ये जान लीजिए आप कि उस, उ, आप उ-, तुरंत चंगाई को प्राप्त किया। यदि या भी ज-, यहाँ इस स्थान पर विश्वास आता है, जिसे हम कहते हैं, बहुत से लोग कहता है वो बहुत भारी विश्वास, बहुत भारी विश्वास है। भारी विश्वास क्या है? ये कहना कि मैंने यीशु के नाम पर चंगाई को प्राप्त किया है। यदि हम चंगाई को नहीं भी देखते हैं तो भी हम चंगाई को प्राप्त करते हैं। तो विश्वास आता है कि आप भरोसा करें कि आपने अपना चंगाई प्राप्त कर लिया है, आपने अपना चंगाई प्राप्त कर लिया है। तो आप कह सकते हो कि कैसे हो सकता है, धर्मशास्त्र में क्या कहां पर लिखा है। तो हम देखते हैं कि जब प्रभु यीशु मसीह ने उस अंजीर के पेड़ को शराब दिया था पादरी साहब, जिस अंजीर के पेड़ में यीशु जाकर अंजीर पाना चाहते थे लेकिन उसमें अंजीर था नहीं, तो आज हम दे-, देखेंगे कि यीशु ने जब कहा और क्या हुआ। तो चलो देखते हैं, मैं, मैं, मार्क 11:12 से लेकर 14 तक पादरी, और फिर 20 से लेकर 21 तक पढ़िए आप।
दूसरे दिन जब वे बैतनिय्याह से निकले तो उसको भूख लगी। वह दूर से अंजीर का एक हरा पेड़ देखकर निकट गया कि क्या जाने उसमें कुछ पाए, पर पत्तों को छोड़ कुछ ना पाया, क्योंकि फल का समय ना था। इस पर उसने उससे कहा, अब से कोई तेरा फल कभी ना खाए। और उसके चेले सुन रहे थे। फिर भोर को जब वे उधर से जाते थे तो उन्होंने उस अंजीर के पेड़ को जड़ से सूखा हुआ देखा। पतरस को वह बात स्मरण आई और उसने उससे कहा, हे रब्बी, देख, यह अंजीर का पेड़ जिसे तूने श्राप दिया था सूख गया है। यीशु ने उसको उत्तर दिया, परमेश्वर पर विश्वास रखो। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड़ से कहे तू उखड़ जा और समुद्र में जा पड़, और अपने मन में संदेह ना करे वरन विश्वास करे,
विश्वास करें, आमीन। तो यहाँ पर इस विषय को हम देखते हैं कि यीशु ने उस अंजीर को पेड़ से कहा कि आज के बाद आ, इस पेड़ में से कोई फल नहीं खाएगा।
कोई फल नहीं आए।
कहकर यीशु वहां से चला गया। सी, उस, उनके जो चेले थे उन लोगों ने, जैसे हम देखते हैं कि पतरस ने बाद में याद किया कि यीशु ने क्या कहा, लेकिन हम ये भी देख सकते हैं कि जब यीशु ने कहा उन वचन को, वो लोग देखा कि पेड़ तो जुड़ाबे नहीं करा, ये पेड़ में कुछ अंतर हुआ नहीं। लेकिन जब कुछ घंटों बाद या दूसरे दिन सुबह को जब वो लोग रास्ते से गुजर रहे थे, पतरस इन बातों को याद करते हुए यीशु से कहा कि देखे स्वामी, या यीशु या जो मास्टर कहता है कि देखिए जो आपने कल या आपने इस पेड़ से जो कहा वो जुड़ा गया है। तो उसका मतलब क्या है? यहां पर लिखा है कि वो जड़ से जुड़ा गया, यानी कि जब एक पेड़ का जड़ जुड़ा जाता है, उसका जो पत्ते हैं वो जुड़ाने के लिए कुछ समय लगता है। मैं क्या कहना चाहता हूं इससे, जब आपके लिए चंगाई के लिए प्रार्थना किया जाता है प्यारे लोग, वो बीमारी का जो जड़ है वो तुरंत जुड़ा जाता है, या बीमारी का जो जड़ है वो मर जाता है। शायद वो शरीर में दिखने के लिए समय लगेगा, एक रात या एक दिन लगेगा या दो रोज लगेगा, लेकिन उसका मतलब यह नहीं है कि हम <clears throat> देखते नहीं चंगाई और हम ये कहने के शुरू कर दे आ, कैसे हुई प्रार्थना करा चंगाई नहीं प्राप्त करा, प्रार्थना करा कुछ हमें अंतर नहीं दिखाया। सी वो क्या है, वो शब्द के द्वारा हम चंगाई को खो देते हैं।
क्योंकि यहाँ हम देखें पादरी जी, तो जब यीशु ने उस, उस, उस पेड़ को जब, जब श्राप दिया तो उसने मुड़कर उस पेड़ को नहीं देखा, क्योंकि वो जानता था जो वो कहता है वो होगा।
जी। जी हाँ।
उसी तरह उसने वो विश्वास और वो, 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 वो ताकत हमें भी दी है कि अगर हम विश्वास से कुछ कहें उसके नाम से तो वो हमें मिलेगा,
हम्म। प्राप्त होगा। हमें विश्वास करना है कि जो मैंने यीशु के नाम से कहा या जो वचन यीशु कहा और उसी वचन को हमने कहा, वो हमारे लिए जरूर होगा, हंड्रेड परसेंट होगा।
हम, हम कभी-कभी फिसल जाते हैं क्योंकि हम मुड़कर देखते हैं कि वो हमें मिलता है या नहीं।
जी हाँ,
वहीं पर हमारा विश्वास है वो जो डगमगाने लगता है,
वहीं पर हम अपने जो चंगाई है वो खो देते हैं, हम ये कह सकते हैं, क्योंकि हमारा शब्द बदल जाता है।
बदल जाता
हम जहां पर हमें कहना है कि यीशु धन्यवाद आपको, आपके कोड़े खाने से मैंने चंगाई को प्राप्त कर चुका है, हम ये कहते हैं कि हमने यीशु के नाम से प्रार्थना किया, चंगाई नहीं प्राप्त हुआ या चंगाई को नहीं देखा। क्या कहते हैं? जो चंगाई हमें मिला है हम खो देते हैं। ठीक, याद रखना यीशु के नाम में चंगाई है, लेकिन हम अपने वचन के द्वारा या अपने निर्णयों के द्वारा जो हम कहते हैं, जो हम सोचते हैं, उसके द्वारा हम चंगाई को खो देते हैं।
से खो देते
तो याद रखना व-, जो विश्वास जो है वो यह है कि वचन को सुनना और वचन पर लगातार चलना जो आप सुनते हो। यानी कि अगर आपने वचन को सुना कि यीशु के मार खाने से हमें चंगाई को मिला है, तो उसे सुना और उस पर चलना, हमें एक्शन भी दिखाना है कि हमने प्रार्थना तो कर लिया है, अब मुझे चंगाई की तरह रहना है।
चंगाई।
सी हम और, और भी देखते हैं कि जब जो चंगाई को हम खो, खो देते हैं किस प्रकार से, ठीक। चलो पादरी आप पढ़िए। प्रोवेर्ब्स के किताब में हम देखते हैं 14 से 14:30, यहाँ पर हम अगर इसका टॉपिक दिए जाए तो जलन या क्रोध भी हमारे शरीर में बीमारी ले आ सकता है, बीमारी को हम खो भी सकता है इसके द्वारा।
शांत मन तन का जीवन, परंतु मन के जलने से हड्डियाँ भी जल जाती हैं।
फिर से पढ़ो पादरी।
शांत मन तन का जीवन, परंतु मन के जलने से हड्डियाँ भी जल जाती हैं।
परंतु मन के जलने से, यानी कि किसी को हम जलन करते हैं, जो कहते हैं अगर कोई हमारे परिवार में बढ़ते हैं या हमारे जो काम करते हैं पड़ोसी बढ़ते हैं तो जलन आता है। लेकिन वो जलन आप शायद सोचते होंगे जलन के साथ में क्रोध आता है। अगर आप सोचते हैं कि यो हम किसी को क्रोधित, क्यों क्रोधित होते हैं? क्योंकि जो हम चाहते हैं वो करते नहीं हैं। लेकिन उसी जगह पर अगर हम शांति मन लेकर आते हैं तो धर्मशास्त्र हमें बतलाता है कि शांत मन शरीर को जीवन देता है या शरीर को चंगाई रूप में रखता है। जीवन वही है, चंगाई रूप में रखता है। लेकिन या परंतु मन को जलने से या किसी पर हम जलन करते हैं, वो जाकर हमारे हड्डियों को
नाश करता है,
नाश करता है, कमजोर करता है, सड़ाता है हमारे हड्डियों को। एक अगर टीपीटी जो है, जो पेशेंट ट्रांसलेशन है, उसमें अंग्रेजी में लिखा है, लेकिन अगर हिंदी में देखते हैं तो यह कहता है जलन और क्रोध आपको बीमार करता है। हू, अगर आप आज से किसी को जलन ना करे, किसी पर क्रोधित ना हो, आप जरूर आप शांति मन में रह, रह, रहोगे तो आप अपने शरीर में भी चंगाई को देखोगे। आमीन। और, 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 और किस तरह से आप जो, अ, चंगाई को खो देते हो वो है टूटी हुई, टूटी हुई मन।
जो मन, जो मन का टेढ़ा है
ओ, जो मन का टेढ़ा है, अच्छी बात है।
उसका कल्याण नहीं होता।
आमीन। आप कहां से पढ़ रहे हो पादरी साहब?
ट्वेंटी
ओ प्रोवेर्ब्स,
सेवनटीन ट्वेंटी।
ओ आप 20 पढ़, पढ़ो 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 पादरी, बड़ी अच्छी बात है।
तो ये कहता है पादरी साहब, जो मन का टेढ़ा है,
मन का टेढ़ा है, टेढ़ा का मतलब कौन चीज है पादरी? जो किसी को देखकर जलन करते हैं या अपने आप में सीधा नहीं रहते हैं तो क्या होता है?
जो जिसका मन टेढ़ा है तो उसका कल्याण कैसे होगा?
ओ कल्याण नहीं होगा। अगर आप कल्याण चाहते हो तो आपका मन जो है उसे सीधा रखना बहुत जरूरी है।
और उलट फेर की बात करने वाला विपत्ति में पड़ता है।
विपत्ति में पड़ता है उलट, मतलब सच्चाई को नहीं बोलते हो जो लोग, जो बात घुमा कर करते हो, जो अगर कुछ कहना है तो इधर से जाए गुम गाम के तब आए तब बताए कौन सी सच्चाई, या सच्चाई ही नहीं बोलते हो, तो आपके जीवन में समस्या आता है। तो हमें क्या करना है? शांति मन में रहना है, सच्चाई को कहना है, जीवन में सीधा रहना है ना पादरी साहब। तो दूसरे हम देखते हैं और वो है टूटी हुई आत्मा, या, या हम अंग्रेजी में कह सकते हैं ब्रोकन स्पिरिट, प्रोवर्ब्स 17:22।
मन का आनंद अच्छी औषधि है, परंतु मन के टूटने से हड्डियाँ सूख जाती है, सूख जाती
हम्म। हड्डियाँ सूख जाती है, ठीक है। उसका अर्थ क्या है? हड्डियाँ सूख जाती है, उसका अर्थ, अर्थ यह होता है कि बहुत जो परमेश्वर का वचन है या बहुत जो चीज रहती है जो हम समझते नहीं है, अगर हम समझते नहीं है या कोई हमें कुछ कह देता है और उसे हम अपने जीवन में ले, बहुत समय हम लोग प्रचार में भी सुनते थे कि लोग का जो शब्द है वो एक छुरी की तरह रहता है, डेगा जैसे कहते हैं ना, जब वो कहते हैं तो हमारे मन में लगता है। लेकिन ये जब अगर पादरी मैं अगर आपके बारे में कोई बुरा कह दूं तब तक वो आपको चोट नहीं पहुंचाएगा जब उस शब्द को आप लोगे नहीं ना। अगर कोई आपको कहेगा ओ आप बुरा है, आप बढ़ नहीं सकते हो, आप हर एक समय समस्या क्रिएट करते हो, लोग कह सकते हैं, लोगों को जो ये जबान है उस पर हम जीभ नहीं लगा सकते हैं, <laughs> रोक सकते हैं, लोग कह सकते हैं।
किसी का जबान हम नहीं रोक सकते।
लेकिन उन शब्दों को जब आप ले ले, ओ ये हमें बोलिस कि हम खराब है, हम बढ़ नहीं पाएगा, आप क्या करते हो? आप उस डेगर को लेकर अपने आप को मारते हो। तो क्या होता है कि जब समझ नहीं रहता या समझ कम होने के कारण से हमारा जो, आ, आ, जो आत्मा या जो मन है वो गलत बातों पर विचार करता है, या टूटी हुई आत्मा हम कह सकते हैं, या हमारा मन जो है वो टूटा रहता है, हमारे जीवन में हर एक समय हम, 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 हम दुख में रह सकता है, तो हमारे हड्डियों को वो क्या करता है? सूख जाता है। हमारा हड्डियाँ जब सूख जाता है, सी हमारे शरीर में जो हड्डी है वो बहुत जरूरी चीज है। उस हड्डियों को हमें मजबूत रखना, अच्छी तरह से रखना ज-, अ, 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 जरूरत है। लेकिन कैसे रखेंगे? जो मैंने हमने पहला जो सुना था वो है कि अपने मन की शांति में रहना बहुत जरूरी है। तो हम जब मन की शांति में रहे, हमारा हड्डी जो रहेगा वो सूखेगा नहीं, मजबूत रहेगा, हमारे शरीर में बीमारी भी नहीं आ पाएगा। हाँ? तो एक और देखते हैं, अधर्म, साम्स 31:10। अधर्म के कारण से ही हम, उसके कारण से भी जो, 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 जो चंगाई है उसे हम खो सकते हैं।
मेरा जीवन शोक के मारे और मेरी आयु कहराते कहराते ढल गई है। मेरा बल मेरे अधर्म के कारण जाता रहा और मेरी हड्डियाँ धुल गई।
मेरी हड्डियाँ धुल गई, यानी कि सड़ गई है। किसके कारण से? अधर्म के कारण से। तो क्या आप कह सकते हो कि ओ मैं तो यीशु मसीह को अपना लिया है, मैंने सीखा कि मैं धार्मिक व्यक्ति हूँ? सही है, आप अपने आत्मा में धार्मिक हो, आप अपने विचार में धार्मिक नहीं हो सकते। आप अपने शरीर से ऐसे कार्य को जो करते हैं जो धार्मिकता का कार्य नहीं है। तो जब आप मन से, आत्मा, मन से और शारीरिक रूप से आप पाप करते हो तो आप शारीरिक रूप में बीमार भी हो सकते हो, उसका सजा भी सह सकते हो, स-, सहोगे। इसीलिए जो मन में, जो आत्मा में हुआ वो मन में भी होना चाहिए और वो शरीर में होना चाहिए। तो अधर्म के कारण भी हम, हमारा हड्डियाँ जो है वो सूख सकता है और हड्डियाँ सूखने से हम बीमार हो सकते हैं। और, और अंत में हम देखेंगे क्षमा ना करना। सी, अगर हम किसी को क्षमा भी नहीं कर सकते हैं तो हम, आ, आ, हमारे जो चंगाई होने में या चंगा, जो चंगाई हम प्राप्त करते हैं उसे भी हम खो सकते हैं। पादरी साहब, मार्क 11:25-26।
और जब कभी तुम खड़े हुए प्रार्थना करते हो तो यदि तुम्हारे मन में किसी के प्रति कुछ विरोध हो तो क्षमा करो, इसलिए कि तुम्हारा स्वर्गीय पिता भी तुम्हारे अपराध क्षमा करे। और यदि तुम में क्षमा ना, ना करो तो तुम्हारा पिता भी तुम्हें जो स्वर्ग में है तुम्हारा अपराध क्षमा ना करेगा।
आमीन। इसका मतलब ये नहीं है कि पिता आपको क्षमा नहीं करेगा। इसका मतलब ये अर्थ अगर हम देखते हैं तो जो हमारा प्रार्थना है उसमें रुकावट आ सकता है जब हम एक दूसरे को क्षमा नहीं करते। जेम्स के किताब में कहता है कि जब हम अगर हमारा जो प्रार्थना है उसे स-, वो रुकावट आता है जब हम एक दूसरे से भय रखते हैं, एक दूसरे को हम क्षमा नहीं कर सकते। तो मैं, मैं ये समझता हूं कि ये यहाँ पर ये कहता है कि जब हम दूसरे को क्षमा नहीं करते हैं, यानी कि जब हम प्रार्थना करते हैं और हमारे हृदय में या हमारे मन में जब रिमेम्बरेंस आता है कि उसे हम, वो पवित्र आत्मा हमें दिखलाता है कि कौन सी ऐसी चीज है जो हमारे जो प्रार्थना या हमारे आशीषों को रोकता है।
हमारे मन में, क्योंकि एक, एक तरफ हम प्रार्थना करते हैं और दूसरी तरफ हम किसी और विचार में रहते हैं।
सही है, क्षमा नहीं करते, जलन रखते हैं, क्रोधित होते हैं। तो क्षमा का अर्थ ग्रीक भाषा में भेजना, यानी कि भेज देना, हटा देना, छोड़ देना, बहा देना या दूर करना। यानी कि अगर किसी को हमें क्षमा करना है तो उन, उनको हमें छोड़ देना, मतलब वो जो, जो, जो कार्य उसने किया है उसे हमें बुला देना है। सी याद आएगा, ये मैं नहीं कहता कि याद नहीं आएगा, लेकिन हमें चुनाव करना है उसे बुलाने के लिए, हमें चुनाव करना है उन बातों को छोड़ने के लिए, उसे बहा देना है। मतलब अगर जो बहती हुई नदी है इसमें कुछ अगर हम छोड़ते हैं तो वहीं नहीं रुकता है, वो बह जाता है दूर। उसी तरह से अगर किसी को हमें क्षमा करना है प्यारे लोग, जो कार्रवाई हुआ या जो शब्द कहा उसे हमें उस तरह से नदी, बहती हुई नदी में छोड़ना है ताकि वो हमसे दूर हो जाए। दूसरे देखते हैं प-, पतरस, पहला पतरस 3 और से-, अ, सत-, 7 में, वन, अ, वन फर्स्ट पीटर 3:7 में देखते हैं,
वैसे ही हे पतियों, तुम भी बुद्धिमानी से पत्नियों के साथ जीवन निर्वाह करो और स्त्री को निर्बल पात्र जानकर उसका आदर करो, यह समझकर कि हम दोनों जीवन के वरदान के वारिस हैं, जिससे तुम्हारी प्रार्थनाएँ रुक ना जाएँ।
जिससे तुम्हारी प्रार्थनाएँ ना रुक जाए। यानी कि पतियों से कहता है कि अपने पत्नियों से भय ना रखे, गुस्सा ही है नहीं, उन्हें हर गलती करता है क्षमा कर दीजिए ताकि हमारा जो प्रार्थना है वो ना रुक जाए। क्यों पति से कहा? क्योंकि पति एक घर का अगुवाकार है। उसके विश्वास में मैं ये कह सकता हूं कि उसके विश्वास के द्वारा उसके परिवार चलता है, उसके विश्वास के द्वारा उसके पत्नी आशीष पा सकता है, पति के विश्वास के द्वारा उसके जो बच्चे लोग हैं वो आशीष प्राप्त करता है। इसीलिए परमेश्वर एक पति को आज्ञा देता है कि अपने पत्नियों से प्रेम रख, बैर ना रखे, अपने बच्चों से प्रेम रख, उससे ना बैर रखे, ताकि हमारा जो प्रार्थना है, हमारा जो विश्वास है वो रुकेगा नहीं और हमारे प-, परिवार के प्रति भी ना रुकेगा। सेकंड कोरिन्थियंस 2:9 से लेकर 11 तक पादरी।
क्योंकि मैंने इसलिए भी लिखा था कि तुम्हें परख लूँ कि तुम मेरी सब बातों के मानने के लिए तैयार हो कि नहीं। जिसका तुम कुछ क्षमा करते हो उसे मैं भी क्षमा करता हूँ, क्योंकि मैंने भी जो कुछ क्षमा किया है, यदि किया हो तो तुम्हारे कारण मसीह की जगह में होकर क्षमा किया है, कि शैतान का हम पर दांव न चले, क्योंकि हम उसकी युक्तियों से अनजान नहीं।
यानी कि ये वचन कहता है, अगर हम इसे सही तरह से समझ ले कि जब हम क्षमा किसी को नहीं करते हैं पादरी साहब, जब हम क्षमा नहीं करते हैं, शैतान हम पर हावी हो सकता है। शैतान हम पर जब हावी हो सकता है, वो हमारे साथ में प्रबल भी हो सकता है, यानी कि वो अपने कार्य को हमारे जीवन में कर सकता है, या हम मौका देते हैं शैतान को हमारे जीवन में कार्य करने के लिए जब हम एक दूसरे को क्षमा नहीं करते। इसीलिए यीशु सब समय कहता है कि इस जैसे हमने मार्क में भी पढ़ा था कि एक दूसरे को क्षमा कीजिए। जब हम एक दूसरे को क्षमा करते हैं, यानी कि अब हमें कोई ऐसा कुछ चीज रोक नहीं सकता परमेश्वर का आशीष, या शैतान हम पर हावी नहीं हो सकते हैं। तो ये बहुत जरूरी है। अंत में मैं ये कहूंगा पादरी साहब कि बहुत जरूरी है, जैसे पतरस ने कहा, पौलुस कहता है कि अगर अपने उस लोगों के तुमने किसी को क्षमा किया, मैंने किसी, मैं भी क्षमा कर दिया, और जब मैंने किसी को क्षमा किया, इसका मतलब यह कि परमेश्वर ने भी उन लोगों को क्षमा कर दिया। मसीह के स्थान लेकर उसने कहता है, ताकि कहता है कि शैतान का जो हम पर दांव पेच चल ना सके। तो ये याद रखना प्यारे लोग, जब हम क्षमा नहीं करते हैं किसी को तो शैतान हम पर हावी हो सकते हैं, शैतान हम पर प्रबल हो सकते हैं और हम, और हम, आ, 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 हम पर वो राज कर सकते हैं। लेकिन हमें उस पर राज करना है। कैसे? हम अपने, अपने सी एक व्यक्ति ने कहा कि अगर हम किसी को क्षमा नहीं करते हैं, उसका मतलब यह होता है कि मैं जो जहर है वो मैं पीता हूं, लेकिन मैं ये सोचता हूं कि मैं जहर पीऊं कोई और मर जाए, बट वैसे तो नहीं होने वाला है। मैं जहर पीऊंगा, वो जो जहर है मुझे मार डालेगा। लेकिन बहुत से लोग ऐसे सोचते हैं, गुस्सा में रहते हैं, क्षमा नहीं करते हैं। वो ये सोचते हैं कि मैं जहर पीऊंगा वो व्यक्ति मर जाएगा, मैं जहर पीऊंगा मेरा सास मर जाएगा, <laughs> या मेरा, मेरा जो दोस्त है वो जो, जो मेरे विरोध में आता है वो मर, ऐसा नहीं होता है। प्यारे लोग, मैं आपको उत्तेजित करना चाहता हूँ ये वचन को, ये आप यीशु के नाम पर चंगाई प्राप्त करते हो, और जब आप यीशु मसीह की तरह दूसरे से प्रेम रखते हो, उस जिस तरह से यीशु ने हमसे प्रेम किया, आपके जीवन में अगर समस्या आने की भी कोशिश करेगा तो आप वचन में बने रहोगे, वो समस्या आपसे दूर जाएगा, क्योंकि यीशु आपको सामर्थ देगा। आमीन। तो क्यों ना हम प्रार्थना करें।
दयावंत परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह, हम आपको धन्यवाद देते हैं आपके प्रेम, आपके आशीष, आपके अनुग्रह के लिए, जो आपने उस अनुग्रह के द्वारा मनुष्य बनकर इस धरती पर आए हमें बचाने के लिए। और जब आप धरती पर आए हमारे पापों को लेकर अपने देह पर क्रूस पर आप बलिदान हुआ कि हम पाप के लिए मरे और धार्मिकता के लिए जीवन बिताए, और आपके मार खाने से हम चंगाई को प्राप्त करते हैं। यीशु होने दीजिए आपका जो चंगाई है आपके लोगों को, लोगों के जीवन में इस समय पूरे तौर से प्रकट हो और वो चंगाई को प्राप्त करे आपके पवित्र नाम से। धन्यवाद देते हैं यीशु ये वचन के लिए, आपके पवित्र नाम से, आमीन।
एक बार फिर आपको हम धन्यवाद देते हैं हमारे साथ जुड़ने के लिए। लेकिन सबसे अच्छा उपहार और आशीष जो परमेश्वर देता है वो है अनंत जीवन। वो अनंत जीवन और पाप क्षमा यीशु पर विश्वास करने से ही आता है। तो अगर आप यीशु पर विश्वास करना चाहते हो पूरे हृदय और दिल से, उसको अपना आत्मा देना चाहते हो और आज से उसके पीछे होना चाहते हो, बपतिस्मा लेना चाहते हो, कलीसिया जो, अ, को ज्वाइन करना चाहते हो या उसमें शामिल होना चाहते हो, वो शुरू होता है आज और अभी जब आप इस प्रार्थना को हमारे साथ करोगे। तो हमारे साथ प्रार्थना कीजिए, मन से विश्वास कीजिए और कहिए, दयावान पिता, मैं विश्वास करता हूं तेरे पुत्र यीशु पर। यीशु, तू मेरा प्रभु है, तू मुझे आज मेरे पापों से मुझे क्षमा दिला, मेरे दिल में आ, अपने आत्मा से भर। मैं विश्वास करता हूं कि तू स्वर्ग से आया, मेरे पाप के लिए मरा और तीसरे दिन जी उठा, फिर से आने वाला है। मुझे मदद कर, आत्मा से भर, विश्वास में चला, यीशु के नाम से, आमीन। अगर आपने वो प्रार्थना किया है, मेरा पूरा विश्वास है आप अगर दिल से किया है, आपके सारे पाप क्षमा हुए, आप एक नए जीवन, नए सृष्टि बने हो। तो मैं चाहता हूं अगर आप हमें संपर्क करोगे, हम लोग आपको मदद करना चाहते हैं ये विश्वास के कदम में या विश्वास के जीवन में चलने के लिए। और आपको हम उत्तेजित करते हैं, कलीसिया ढूंढिए, बाइबल को पा-, पाइए, बाइबल पढ़िए और अपने विश्वास में मजबूत बनिए और अपना जीवन यीशु के लिए जिए। धन्यवाद एक बार फिर आप हमारे साथ होने के लिए। परमेश्वर आपको बहुतायत से आशीष दे और ये हमेशा याद रखना कि यीशु मसीह ही प्रभु है।
Learn more from God's Word and send us your prayer request by visiting our website www.jclm.org, or you can like our Facebook page, Jesus Christ is Lord Ministries, to keep up with the Now Word of the Lord for the season. Follow us on Instagram, JCLM Fiji. Better still, subscribe to our YouTube channel, JCLM Fiji, to receive the latest teaching of God from the ministry. If you'd like to host Brother Brian for teaching and ministering at your church or host a conference, you can contact our church office 3315202.